नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप दोस्तों? मैं हूं doctor Paramjeet, cardiologist and physician in Yashoda super speciality hospital, Nehru Nagar, Ghaziabad, Delhi NCR. और आज इस न्यू ईयर की शुरुआत में मैं आपको तीन ऐसे रेजोल्यूशन देना चाहता हूं जो कि आपके आने वाले कल में दिल की बीमारी को प्रिवेंट करेंगे। तो न्यू ईयर में अपने आप को देने वाला सबसे अच्छा गिफ्ट आपके लिए यही होगा कि अगर आप ये तीन बेसिक सिंपल रेजोल्यूशन अपना लें और अपनी जीवन को, अपने आगे वाले आने वाले जीवन को दिल की बीमारी से फ्री कर लें, प्रिवेंट कर लें। तो सबसे ज़रूरी, सबसे बड़ी चीज़ जो एक, एक दिल की बीमारी को प्रिवेंट करने के लिए है वो है फिजिकल एक्टिविटी। जी हाँ, अगर आप एक सेडेंट्री लाइफस्टाइल जी रहे हैं, पूरा दिन बैठे रहते हैं, कभी घर पे, ऑफिस में, कार में, कहीं पे भी बस बैठे रहते हैं और एक्टिविटी नहीं है, चलते फिरते नहीं है, एक्सरसाइज नहीं करते, खेलते कूदते नहीं हैं, काम में बिजी हैं, तो इस चीज़ को बदलना सबसे ज़रूरी है। एक रेजोल्यूशन ले लीजिए कि सिर्फ आधा घंटा, एक घंटा, आधा घंटा रोज़ की एक्टिविटी ज़रूर करेंगे। एक हार्ट के हेल्दी होने के लिए, दिल की बीमारी को प्रिवेंट करने के लिए हफ्ते भर में मिनिमम डेढ़ सौ मिनट, केवल डेढ़ सौ मिनट की मॉडरेट एरोबिक एक्सरसाइज यानी कि ब्रिस्क वॉक काफ़ी है। और अगर आप एग्रेसिव विगरस रनिंग करना चाहते हैं, कोई विगरस एक्सरसाइज करना चाहते हैं, तो पचहत्तर मिनट हफ्ते भर में हार्ट की बीमारी को प्रिवेंट कर सकती है। और मसल मास मेंटेन करने के लिए कम से कम दो, दो या दो से ज़्यादा आप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग हफ्ते भर में ज़रूर करें। और इवन अगर आपको बहुत कम समय मिलता है तो short bouts of exercise will also help, heart benefit उसके भी मिलेंगे। सो, ये गाइडलाइंस एक आइडिया है, मगर एक्सरसाइज बेसिक, सबसे बेसिक चीज़ ये है। दूसरी ज़रूरी चीज़ है आप अपने खान पान को बदलेंगे। खान पान को बदलना सबसे इंपॉर्टेंट है। बाहर के पैक्ड चीज़ें, बाहर से मिली हुई जितनी चीज़ें हैं, ज़्यादातर उनमें या तो शुगर ज़्यादा होता है या नमक ज़्यादा होता है या प्रोसेसिंग ज़्यादा होती है ताकि उनका शेल्फ लाइफ बढ़ जाए। ये सारी चीज़ें जो हैं कई बार आपका या तो ब्लड प्रेशर बढ़ाती हैं, कोलेस्ट्रॉल बढ़ाती हैं, शुगर बढ़ाती हैं, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, हाई डिसलिपिडीमिया, इन सब का बेस बनती हैं आगे चल के हार्ट की बीमारी। तो सॉल्ट, शुगर, प्रोसेस्ड फूड बाहर खाना कम करिए। अल्कोहल, सैचुरेटेड, ट्रांस फैट्स आपको कम करना है। क्या ज़्यादा खा सकते हैं आप? आप वेजिटेबल्स खाइए, फ्रूट्स खाइए, होल ग्रेन्स खाइए, घर पे बने हुए दालें खाइए, आप, आप हेल्दी फैट्स ले सकते हैं, थोड़ा बहुत अखरोट, थोड़े बहुत आप ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं गिनती के। और अगर आप मीट मच्छी खाते हैं तो लीन मीट आप खाएं, एग वाइट्स खाइए, फिश खा सकते हैं हफ्ते में एक बार ढाई सौ मिली, ढाई सौ ग्राम्स। और अल्टीमेटली आपको एक हेल्दी डाइट फॉलो करनी है, घर का खाना खाना है, पानी, पानी अच्छे से पीना है, डिहाइड्रेट मत होइए। और तीसरा, तीसरा रेजोल्यूशन आपका है आज के डेट में पोल्यूशन बहुत बढ़ गया है। सो स्मोक अपने आप में स्मोकिंग मत करिए। अगर आप स्मोकिंग करते हैं, टोबैको यूज़ करते हैं, किसी प्रकार से पान, बीड़ी, गुटखा कैसे भी अगर आप खाते हैं, स्मोकिंग, सिगरेट खाते हैं, तो वो सब बंद कर दीजिए। सिगरेट के अंदर बहुत सारे ऐसे केमिकल्स हैं जो आपके शरीर के अंदर जाके आपके खून की नसों के इनर लाइनिंग एंडोथीलियम को डैमेज करते हैं और उसके वजह से वहाँ पर इंटीमल डैमेज के वजह से वहाँ क्रैक्स बनते हैं, वहीं पर कोलेस्ट्रॉल और फैट्स और बाकी सब चीज़ें डिपॉजिट होके प्लाक्स बनते हैं और आगे चल के अटैक आता है। ये तीन रेजोल्यूशन अगर आपने कर लिया, स्मोकिंग बंद करके, टोबैको बंद करके, एक्सरसाइज करके, अच्छी डाइट ले लिया, तो आपका वजन भी कम हो जाएगा, आप एक हेल्दी वेट मेंटेन कर पाएंगे, आप देखेंगे आपका बॉडी के अंदर रिलैक्सेशन बढ़ जाएगा, अच्छी नींद बढ़ जाएगी, स्ट्रेस कम होगा। और स्ट्रेस अपने आप में एक बहुत बड़ा कारण है हार्ट अटैक का। तो स्ट्रेस कम रखिए और रेगुलरली अपना टेस्ट कराइए, अपने डॉक्टर से मिलते रहिए। इतना अगर आप कर लेंगे तो आने वाले साल में आप हार्ट की बीमारी से मुक्त हो पाएंगे। तो मैं हूं डॉक्टर परमजीत, देखते रहिए ऐसे वीडियोस और फॉलो करिए हमारे चैनल को। Thank you so much, stay connected, stay healthy.